गुरुग्राम के विवान पैलेस में कारगिल विजय दिवस के उपलक्ष्य में मनीष यादव द्वारा एक विशेष कार्यक्रम का आयोजन किया गया। यह कार्यक्रम शहीद सैनिकों के परिवारों को सम्मानित करने के उद्देश्य से आयोजित किया गया था, जिन्होंने देश की रक्षा में अपने प्राणों की आहुति दी। इस कार्यक्रम में लेफ्टिनेंट जनरल, एयर मार्शल, विंग कमांडर, ब्रिगेडियर, जनरल सहित लगभग 500 पूर्व सैनिकों ने भाग लिया। इस मौके पर सभी वीर शहीदों को श्रद्धांजलि दी गई और उनके अदम्य साहस को याद किया गया। कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य शहीदों के परिवारों के प्रति सम्मान और समर्थन व्यक्त करना था। मनीष यादव ने इस अवसर पर कहा, हम उनके बलिदानों को कभी नहीं भूलेंगे और उन्हें हमेशा अपने दिलों में जीवित रखेंगे। इस विशेष आयोजन में गुरुग्राम के नागरिकों और उपस्थित लोगों के दिलों में देशभक्ति की भावना को और गहरा किया। शहीदों के बलिदान को नमन करते हुए इस कार्यक्रम ने उन परिवारों को भी सम्मानित किया जिन्होंने अपने प्रियजनों को देश की रक्षा में खो दिया। कार्यक्रम ने समाज को शहीदों के बलिदान की अहमियत और देशभक्ति की भावना को जागृत करने का महत्वपूर्ण प्रयास किया। कार्यक्रम के दौरान देश के प्रति नई ऊर्जा और समर्पण की भावना का संचार हुआ। शहीद सैनिकों के परिवारों ने इस सम्मान को गहरी भावनाओं के साथ स्वीकार किया और गुरुग्राम वासियों ने भी इस कार्यक्रम में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया।